<clears throat> देखिए हम बात करने जा रहे हैं dependence of focal length of thin lens. देखिए थिन लेंस के focal length का फॉर्मूला प्रूव कराया गया आपको, क्या था? One upon F is equal to mu minus one, one upon R one minus one upon R two, यही था ना, ये था। म्यू बोले तो refractive index of the medium, किस मीडियम में वो रखा गया लेंस वो इस पर डिपेंड करेगा ना। अब यानी कि साफ-साफ दिख रहा है कि focal length दो बातों पर डिपेंड कर रहा है, एक तो refractive index पे कर रहा है, किसके, मीडियम के, और दूसरा radii of curvature पे कर रहा है। तो पहला हम बात करने जा रहे हैं dependence on the refractive index. देखिए कैसे इसकी वैल्यू डिपेंड करती है। तो फर्स्ट यहाँ केस लेंगे dependence on the refractive index, dependence on refractive index, refractive index. देखिए refractive index किसका, जिस मीडियम में वो लेंस रखा। तो हमने पहले मान लिया, फर्स्ट केस यहाँ लेके चल रहे हैं, फर्स्ट केस कि जो लिक्विड है, जिस भाई लेंस को कोई चावल के डिब्बे में तो रख नहीं दोगे, किसी ट्रांसपेरेंट मीडियम में रखोगे ना, यानी लिक्विड में रखोगे। जो मीडियम है वो लिक्विड है, वो एयर भी हो सकता है, लेकिन एयर के रेस्पेक्ट में तो आप जानते हैं ए म्यू जी लिखा जाता है। अगर हम मान लें कि जिस लिक्विड में रखा है उसका refractive index है ए म्यू एल, एयर के रेस्पेक्ट में लिक्विड का इंडेक्स, और ग्लास का इंडेक्स है ए म्यू जी। तो यहाँ तीन केस हो सकते हैं, या तो ए mu L A mu जी के बराबर हो सकता है, या बड़ा हो सकता है, या छोटा हो सकता है। तो पहला केस हम लेके चल रहे हैं, ये लेस देन है, ये हम माने, ये जो पेन है ना इसको कॉपी पे रखा करिए, ठीक है। हम पहला केस लेके चल रहे हैं कि जिस लिक्विड में ये, ये जो है लेंस रखा हुआ है उसका refractive index ग्लास के refractive index से कम है, ठीक है। तो आपको रिक्वायरमेंट क्या होगी, आपको रिक्वायरमेंट होगी जब आप इस लेंस को लिक्विड में डालोगे तो आपकी ज़रूरत होगी एल म्यू जी, यही आपको ज़रूरत पड़ेगी ना। और एल म्यू जी की वैल्यू क्या होगी, A mu G upon A mu L. अब एल हमने लिखा, हमने डब्ल्यू नहीं लिखा जानबूझ के, वो कोई भी लिक्विड हो सकता है भाई। ए एल म्यू जी का फॉर्मूला क्या होता है, A mu G upon A mu L. भाई अगर लेंस को आपने लिक्विड में रखा है तो लाइट लिक्विड से ग्लास में जाएगी ना। तो हमने कहा था लिक्विड के रेस्पेक्ट में ग्लास का इंडेक्स लिखते हो तो पहले जिस मीडियम में जा रही है अपान जिस मीडियम से जा रही है। आप क्या कह रहे हैं कि ए म्यू जी की वैल्यू ज़्यादा है, ये आपने कहा ना। तो जब ए म्यू जी ज़्यादा है तो ये वैल्यू ग्रेटर देन वन होगी नहीं होगी, ठीक है। अब हम लिक्विड में इंडेक्स निकालते हैं। एयर में refractive index का फॉर्मूला क्या होगा, A mu G minus one One upon R one minus one upon R two. ये तो एयर में है भाई, कंपेयर करना पड़ेगा ना कि एयर से उस लिक्विड में अगर लेंस गया है तो उसकी focal लेंथ पे क्या फ़र्क पड़ेगा। अगर लिक्विड में डाला है हमने तो one upon F L is equal to यहाँ क्या आएगा, L mu g minus one, one upon R one minus one upon R two. हमको इन दोनों में रिलेशन चाहिए तो क्या करना पड़ेगा, दोनों को डिवाइड कर दीजिए। Dividing equation one and two note कर दिए, इसको रब करेंगे ना। अब इन दोनों को डिवाइड करने जा रहे हैं, dividing equation one and two, dividing equation one and two. तो यहाँ क्या आएगा, देखो one upon F A upon one upon F L लिख रहे हैं, यानी one upon F in air upon one upon F in liquid is equal to, यहाँ क्या बचेगा, ये तो कैंसिल हो जाएगा ना, तो यहाँ क्या बचेगा, A mu g, A mu g minus one upon L mu g minus one. ये उल्टा हो जाएगा ना, एफ एल ऊपर जाएगा और एयर का इंडेक्स नीचे आएगा, focal लेंथ। ये क्या होगा, A mu g minus one upon L mu g minus one. तो जब यहाँ से एफ एल की वैल्यू निकालोगे तो क्या आएगा, A mu g minus one upon L mu g minus one multiplied by F A. पहुँचे यहाँ पर। अब यहाँ दो तरीके से इसको सोचिए कि ये जो वैल्यू है वो निगेटिव है या पॉजिटिव है, पहली चीज़, ठीक है। देखिए ये नोट कर लिया ना, तो जगह ज़्यादा हमने ले लिया है, यहाँ देखिएगा आ जाएगा, इसमें आ जाएगा। देखिए पहली बात तो L mu g, L mu g की वैल्यू वन से बड़ी है, बड़ी है ना, एल म्यू जी की वैल्यू वन से बड़ी है, तो वन से बड़ी वैल्यू में अगर वन माइनस करोगे तो ये वैल्यू पॉजिटिव आएगी ना, और A mu g already one point five होता है, यानी ये पूरी वैल्यू कैसी आ रही है, पॉजिटिव। यानी पहला तो आप ये देख रहे हैं कि A mu g minus one और L mu g minus one, ये तो ग्रेटर देन जीरो है, यानी कि focal लेंथ पॉजिटिव ही रहेगी, यानी nature of lens will not change. अब focal लेंथ पे क्या फर्क पड़ेगा, सावधान, न्यूमरेटर बड़ा है या डिनोमिनेटर बड़ा है, न्यूमरेटर बड़ा है या डिनोमिनेटर बड़ा है, हम्म, न्यूमरेटर बड़ा है ना। देखिए आपने क्या, ये क्या कहा है कि ए, नहीं नहीं नहीं, हाँ ए म्यू जी बड़ा है ना, तो ए म्यू जी बड़ा है, न्यूमरेटर बड़ा है ना यहाँ पर, तो जब न्यूमरेटर बड़ा है तो इसका मतलब ये वैल्यू वन से बड़ी आएगी, ठीक है, वन से बड़ी आएगी ना, तो उससे बड़ी वैल्यू को जब focal लेंथ से मल्टीप्लाई करोगे तब आपको एफ एल मिलेगा ना, तो focal लेंथ बढ़ेगी घटेगी, बढ़ जाएगी, यानी कि focal length greater than F A होगी, focal length बढ़ जाएगी और nature of lens will not change, nature of lens will not change, lens will not change. समझ में आई बात नहीं आई है? दूसरी बात, अगर focal length बढ़ जाएगी तो पावर पे क्या फर्क पड़ेगा? कम हो जाएगी। तो याद रहेगा, याद करने का तरीका दूसरा भी हम बताएंगे अभी, शॉर्ट तरीका, ठीक है। तो ये तरीका कब आया? जब लिक्विड का इंडेक्स ग्लास के इंडेक्स से कम है। नोट करिए, एक मिनट, आपने ए म्यू जी में वन माइनस किया, समझिएगा, ए म्यू जी में वन माइनस किया और एल म्यू जी में वन माइनस किया। अब ये कह रहे हैं कि भाई ऊपर वाली वैल्यू बड़ी है, नीचे वाली बड़ी, क्लियर नहीं हो पा रहा है। सुनिए ध्यान से, ये ए म्यू जी लिखा हुआ है ना, जब ए म्यू जी को, अच्छा ये तो आप मालूम एयर के रेस्पेक्ट में किसी भी मीडियम का इंडेक्स वन से बड़ा होता है, वन पॉइंट समथिंग कुछ होता है, होता है ना। एयर के रेस्पेक्ट में किसी भी मीडियम का जो refractive index होता है उसको कहते हैं एब्सोल्यूट इंडेक्स। और एब्सोल्यूट refractive index का फॉर्मूला क्या होता है? Speed of light in vacuum upon speed of light in medium, ये होता है ना। तो वैक्यूम में स्पीड हमेशा बड़ी होती है। देखिए, जब आपने ए म्यू जी को किसी चीज़ से डिवाइड किया तब आपको एल म्यू जी मिला। सुनिए ध्यान से, ए म्यू जी ये लिखा हुआ है, ए म्यू जी को किसी चीज़ से डिवाइड करोगे तब एल म्यू जी मिलेगा। तो अब बताइए एल म्यू जी बड़ा होगा या ए म्यू जी बड़ा होगा? हम्म, ए म्यू जी बड़ा होगा ना, यानी ए म्यू जी बड़ी वैल्यू है और एल म्यू जी छोटी वैल्यू है। अब इस बड़ी में, अच्छा दोनों में वन माइनस किया जा रहा है, तो आप जब दोनों में वन माइनस करोगे तभी भी तो बड़ी वाली ऊपर वाली वैल्यू क्या होगी? बड़ी होगी। तो अगर ऊपर वाली बड़ी वैल्यू होगी तो ये वैल्यू वन से बड़ी आएगी ना, वन पॉइंट वन आ जाए, कुछ भी आ जाए। अब अगर इसको वन से मल्टीप्लाई कर दें एफ ए को, तो एफ एल एफ ए के बराबर हो जाएगा, नहीं समझे। और अगर आपने इसको वन से बड़ी वैल्यू से मल्टीप्लाई किया, यानी वन पॉइंट वन टाइम्स करें एफ ए का, तब एफ एल मिलेगा, तो focal length बढ़ी या घटी? बढ़ गई ना, तो focal length बढ़ रही है। समझ में आ रही बात नहीं आ रही है? अच्छा दूसरी बात, ये वैल्यू पॉजिटिव रहेगी तो nature of lens will not change, convex convex ही रहेगा, ठीक है, लेकिन उसकी focal length बढ़ जाएगी और पावर उसकी घट जाएगी। ये पहला केस हुआ, समझ में आ गई बात। सेकेंड केस में आपने क्या कहा कि भाई जो लिक्विड का इंडेक्स है वो ग्लास के इंडेक्स के बराबर है, ठीक है। तो जब आप एल म्यू जी करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी? आई वन आ जाएगी ना, और जब दोनों को डिवाइड करोगे तो ये रिजल्ट आएगा ना, ये रिजल्ट आएगा। एल म्यू जी की वैल्यू क्या हो जाएगी? वन। तो देखिए ध्यान से, जब एल म्यू जी वन हो जाएगा तो F L upon F A is equal to A mu G minus one upon zero हो जाएगा ना, ये इन्फिनिटी हो जाएगी, नहीं हो जाएगी। तो focal length in liquid कितनी हो जाएगी? इन्फिनिटी।
ठीक है, अब नेचर तो मारो गोली, उसकी focal लेंथ कितनी हो गई, इन्फिनिटी। लिखिए फिर बात करते हैं। तो focal लेंथ इन्फिनिटी क्या दिखाती है, सुनिए ध्यान से। ये लेंस है, यहाँ से लाइट ऐसे टर्न होकर गिरी, लेंस को स-, इसे करते जाओ तो रेडियस बढ़ती जाएगी ना, तो focal लेंथ भी बढ़ती जाएगी, और इन्फिनिटी में क्या होगी, एक प्लेट तरह बिहेव करेगी, प्लेन ट्रांसपेरेंट प्लेट। ठीक है, तो लिखिए the lens will behave like a plane transparent plate and it will become invisible. ये इनविजिबल हो जाएगा। अब आप कहेंगे सब इनविजिबल हो जाएगा तो उसका नेचर, नेचर मारो गोली, दिखे तो नेचर देखे ना, तब दिखेगा ही नहीं। अभी मैं अच्छा फोकल, अच्छा पावर पे क्या फर्क पड़ेगा, काहे की पावर, जब लेंस ही नहीं दिख रहा है, हमने कहा ये काम कर दो आप बड़े पावरफुल हैं, वो दिख ही नहीं रहा है, तो उसकी पावर क्या मानी जाएगी, zero. Focal length will be infinity means the lens will behave like a plane transparent plate and it will become invisible. जरा थर्ड केस देखिए, थर्ड केस। अब आप कहेंगे हम लोग उसी में ओवर राइटिंग कर सकते हैं, फर्स्ट केस लिखें वो वाइटनर लगा दें, सेकंड केस लिखें फिर वाइटनर लगा दें, थर्ड केस लिखें फिर वाइटनर ना लगाएँ, तो कितने केस माने जाएँगे, थर्ड केस माना जाएगा केवल, <laughs> क्योंकि एग्जाम में फर्स्ट केस में नंबर देगा वाइटनर लगा देगा, सेकंड केस नंबर देगा वाइटनर लगा देगा, थर्ड केस में देगा वाइटनर नहीं लगाएगा, तो है नहीं नहीं वो, वो एक अलग चीज़ हुई जाकर के। देखिए तीसरा केस क्या है, पहला केस क्या था हमको याद ही नहीं है, ए म्यू एल छोटा था ना, अब ए म्यू एल बड़ा हो गया, अब ग्रेटर देन वन है तो जब आप एल म्यू जी निकालेंगे तो इसमें बड़ा ए म्यू एल है ना, तो ये लेस देन वन हो जाएगा ना, ये लेस देन वन हो गया। जब लेस देन वन हो जाएगा तो जब यहाँ पर हम पहुँचेंगे तो अब बताइए, यहाँ पर आप स्टॉप करिए, अब बताइए ए म्यू जी तो बड़ी वैल्यू है, ए म्यू जी तो वन से बड़ी वैल्यू है, लेकिन ये वैल्यू वन से छोटी है ना एल म्यू जी, तो ये निगेटिव आएगी वैल्यू ना, यानी ये वैल्यू हो जाएगी लेस देन जीरो, तो focal लेंथ निगेटिव हो गई जाकर के। अब आप कहेंगे वो बढ़ गई बढ़ गई खड़ गई, छोड़ो, उसका नेचर चेंज हो गया है, तो nature the of lens will change, यहाँ लिख दिया nature of lens will change, यानी F L will be less than zero यानी निगेटिव, तो nature of lens will change, nature of lens will change. अभी मैं शॉर्ट में इसको बता दे रहा हूँ, समझ में आपको आ जाएगा, ठीक है। ये तो मैथमेटिकल हो गया, अब कभी शॉर्ट में आ गई वैल्यू तो कैसे याद करेंगे, ऐसे ही याद करेंगे, बोले नोट करिए इसको। देखिए अब focal लेंथ के फार्मूले में रेडियस आ रही है, इसका मतलब focal length radius of curvature पर डिपेंड करती है। तो कैसे डिपेंड करती है, देखिए पहला हो सकता है लेंस बाई कॉन्वेक्स हो, हो सकता है लेंस प्लेनो कॉन्वेक्स हो, हो सकता है लेंस प्लेनो कॉन्केव हो, हो सकता है बाई कॉन्केव है। पहला केस जरा इधर देखिए, खिलवाड़ बाद में करिएगा, उधर हाथ हटाइए, इधर देखिए, ठीक है।
बदतमीजी उतनी जितना बर्दाश्त करने लायक हो, ठीक है। If lens is biconvex, biconvex का पहले मतलब समझ लीजिएगा, यानी एक ये वाला रेडियस, ये सरफेस, इसका रेडियस इधर की ओर होगा आर वन, पॉजिटिव या निगेटिव? पॉजिटिव। और दूसरा सरफेस ये वाला, इसका सेंटर इधर होगा, रेडियस are to, positive या निगेटिव? निगेटिव। तो जब हम वैल्यू रखेंगे one upon F is equal to mu minus one, अब म्यू का मतलब मैं एयर के रेस्पेक्ट में ग्लास का ही ले रहा हूँ, क्योंकि इसको भी चेंज करेंगे, इसको भी चेंज करेंगे, फिर दोनों का इफेक्ट एक साथ अध्ययन करना पड़ेगा। तो one upon R one will be plus R one और minus one upon minus R two, ये प्लस हो जाएगा ना। तो one upon F is equal to mu minus one, one upon R one plus one upon R two, यानी कि ये पॉजिटिव वैल्यू आएगी, यानी कि ये कॉन्वेक्स लेंस की तरह ही बिहेव करेगा। नोट करिए। सेकेंड केस, अगर ये बाई कॉनकेव हो, देखो ध्यान से, बाई कॉनकेव का मतलब पहला सरफेस ये है ना आपका। अब आप कहेंगे हम उधर पहला माने तो उधर बैठे हैं, तो उधर मान लो आर वन, क्या दिक्कत है। तो पहला सरफेस लेंगे तो रेडियस इधर सेंटर होगा ना, तो आर वन कैसा होगा, माइनस, और दूसरा सरफेस ये है are to, इधर होगा माइनस या प्लस, प्लस रख दो उठा करके वैल्यू। तो one upon F is equal to क्या हो जाएगा, म्यू माइनस वन। ये फिलहाल एयर के रेस्पेक्ट में ही लिया जा रहा है, इसको चेंज नहीं करेंगे। तो आएगा one upon minus R one और minus one upon plus R two, तो माइनस कॉमन हो जाएगा ना, तो minus mu minus one, one upon R one minus plus one upon R two, it will be negative. और वैसे भी निगेटिव होगा भाई, ये कॉनकेव लेंस है, तो कॉनकेव लेंस की फोकल लेंथ तो निगेटिव होती है, तो ये वैल्यू आएगी। नोट करिए। लेंस है प्लेनो कॉन्वेक्स। प्लेनो कॉन्वेक्स में दो सरफेस में कोई एक सरफेस प्लेन आप ले सकते हैं। मतलब पहला सरफेस प्लेन है इधर देखिए, और दूसरा सरफेस है ये, ये भी हो सकता है। तो पहला सरफेस प्लेन है तो पहले की रेडियस कितनी हो जाएगी, इनफाइनाइट, और दूसरे का सेंटर इधर है ना, तो दूसरे की वैल्यू कितनी हो जाएगी, माइनस, क्योंकि इसका सेंटर इधर की तरफ है ना। तो यहाँ रखेंगे तो क्या आएगा, one upon F is equal to mu minus one, one upon infinite minus one upon minus का are to, तो प्लस हो जाएगा, तो mu minus one upon R two, यानी ये वैल्यू भी पॉजिटिव आएगी। अब आपने कहा उल्टा मान लें तो मान लो, उल्टा में अगर आपने इसको प्लेन माना सेकंड वाले को, तो are to infinity हो जाएगी और आर वन पॉजिटिव आएगा, तब भी वैल्यू पॉजिटिव रहेगी, ठीक है, दोनों केस में पॉजिटिव रहेगी।
अगला पार्ट मतलब प्लेनो कॉनकेव है, तो पहला सरफेस प्लेन हो गया और दूसरा सरफेस कॉनकेव हो गया। तो पहले सरफेस की रेडियस कितनी हो जाएगी, इनफाइनाइट, और सेकंड की पॉजिटिव या निगेटिव, सेकंड का सेंटर इधर की तरफ है ना, तो R two will be positive, तो पॉजिटिव हो जाएगी वैल्यू। तो यहाँ रखोगे तो one upon F is equal to mu minus one, one upon R one minus one upon plus R two, तो ये आर वन तो क्या होगा, इन्फिनिटी, तो वैल्यू माइनस में आएगी, माइनस, और वैसे भी ये निगेटिव आएगी वैल्यू लेस देन जीरो, क्योंकि कॉनकेव भाई प्लेन का कोई मतलब ही नहीं है। प्लेन का मतलब पावर कितना हो गया, जीरो, क्योंकि प्लेन के अंदर बेंडिंग कैपेसिटी होगी नहीं, रिफ्रैक्शन होगा, मैं बेंडिंग कैपेसिटी की बात कर रहा हूँ, केवल यहाँ पर कॉनकेव काम करेगा। अब आप कहेंगे दूसरा सरफेस हो जाए तो, तो देखिए दूसरा केस नोट कर लिया भाई, मान लीजिए ये आपका प्लेन है, ये कॉन कॉनकेव है और ये प्लेन है, तो आर वन इधर आएगा ना, आर वन निगेटिव हो जाएगा और are to हो जाएगा इन्फिनिटी, तो ये निगेटिव होगा, ये जीरो हो जाएगा, तो तब भी वैल्यू काहे में आएगी, निगेटिव। तो इस प्रकार से रेडियस पर ये डिपेंड करता है, ठीक है। ये जो refractive index की बात हम कर रहे थे, इसका हम शॉर्ट तरीका आपको बता देते हैं। अब देखिए पावर ऑफ द लेंस को मैं समझाने का एक एग्जांपल समझा रहा हूँ, समझ में आए तो अच्छी बात है, ना समझ में आए तो, तो फिर तो हमने हम पढ़ाई चुके हैं। देखो ध्यान से, मैं एक मीडियम लेता हूँ, ध्यान से समझिएगा, मैं एक मीडियम लेता हूँ, ये मीडियम है, ठीक है, ये मीडियम आपका क्लास है, याद करने का तरीका है, अब याद समझ में आए तो ठीक है। और ये लेंस साहब हैं जो आपके टीचर हैं। फिलहाल हम refractive index को एक नॉलेज से जोड़ रहे हैं, refractive index को किससे जोड़ रहे हैं, नॉलेज से। तो यहाँ तीन केस पॉसिबल हैं। टीचर का नॉलेज क्लास से ज़्यादा हो सकता है, टीचर का नॉलेज क्लास के बराबर हो सकता है, और टीचर का नॉलेज क्लास से कम हो सकता है। अब कैसे होगा हम बाद में बात करते हैं। पहला हमें मान के चल रहे हैं कि टीचर बोले तो लेंस का जो नॉलेज है वो क्लास यानी कि लिक्विड जो है उसके नॉलेज से बड़ा है, यानी कि टीचर आया है, आप ये स्टूडेंट बैठे हुए हैं सामने, तभी तो ऐसा हो सकता है ना, भाई टीचर स्टूडेंट के सामने आएगा तभी तो मान के चलते हैं कि उसका नॉलेज ज़्यादा होगा। अब वो पहले दिन आया है क्लास में, डेमो क्लास में, ध्या-, सही बताइएगा उसके पावर पे क्या फ़र्क पड़ेगा, मतलब कैपेसिटी ऑफ डूइंग वर्क, जो उस पावर पे क्या फ़र्क पड़ेगा, घट जाएगी, ज़्यादा हो जाएगी, कम हो जाएगी। पहले दिन आया, डेमो क्लास चल रहा है, बताइए ईमानदारी बताना, प्रैक्टिकल जब कम हो जाती है, भाई इन जैसे स्टूडेंट तो वहाँ होंगे, ये, ये भले two plus two is equal to four नहीं आता होगा, वो का I T question पकड़ा दें ये सर ये एस सी वर्मा का सत्रहवां क्वेश्चन बता दो, पहला नहीं आता। अब मजबूरी है, या तो टीचर आपसे कहे पहला बताओ तुम, पहले दूसरा तुम बताओ, कोई और लगाएगा तो फिर भगा दिया जाएगा। भाई डेमो क्लास में ऐसे होता नहीं, आपने कोई क्वेश्चन पूछा तो कुछ टीचर क्या कहते हैं, किसी को आता है, कोई एक कहेगा आता हाँ तुम खड़ा करके, तो उस, उस टीचर को कॉलेज में नहीं रखा जाता है। नियम यह है कि आप सत्रहवां क्वेश्चन बताइए, ठीक, ये सोलहवां पूछे सोलहवां बताइए, बता दिया, यानी आप अच्छे टीचर हो गए, आपका अपॉइंटमेंट हो गया। जब अपॉइंटमेंट हो जाए फिर जो सत्रहवां जिसने पूछा था ना उसको बुलाइए, उससे पहला क्वेश्चन लगाइए, मन मुर्गा नालायक कहीं के ससुरा सत्रहवां क्वेश्चन पूछ रहा था हमसे, पहले दिन मत बोलिए, पहले दिन आप पकड़िए। यानी डेमो क्लास में जब टीचर आएगा तो उसके पावर पे क्या फर्क पड़ेगा, थोड़ा सा, थोड़ा सा लगेगा ना कि भाई सामने वाला पता नहीं कैसा हो, यानी पावर डिक्रीज हो जाएगी। पावर क्या हो जाएगी उसकी, डिक्रीज हो जाएगी। याद हो गया, power decrease of focal length. अब वो टीचर की focal length नहीं होती है तो टीचर को हम लेंस को टीचर मान रहे हैं, बाई चांस उसको लेंस ही समझिए, तो focal length क्या हो जाएगी, इंक्रीज हो जाएगी। याद हो गया। अच्छा, दूसरा, टीचर का इंडेक्स क्लास के इंडेक्स के बराबर है, यानी कि टीचर स्टूडेंट के सामने थोड़ी बैठा है, अपने फ्रेंड्स के सामने बैठा, तभी तो हो सकता है ना भाई। हमको जितना नॉलेज है, बगल में अजय साहब बैठे हुए हैं, विजय प्रताप साहब बैठे हुए हैं, अजय शुक्ला, मतलब अपने सब्जेक्ट की अगर हम बात करें, ठीक है। तो अब आप ढूँढने गए, आपसे कहा टीचर देखा हो जाकर के, वो जिनके सर में बाल नहीं वही हैं, झांका देखा सब गंजे बैठे हुए हैं, किसी कम किसी ज़्यादा, पहचान पाएगा टीचर को, हैं, वो झांकेगा कहें सब है दाढ़ी सफ़ेद है सबकी, सब एक जैसे लग रहे हैं, तो यानी कि क्या लेंस दिखाई पड़ेगा, टीचर पहचान ले जाओ कौन टीचर है, यानी कि लेंस कैसा हो जाएगा, इनविजिबल हो जाएगा। याद हो गया? नहीं, याद करने का तरीका है, बहुत सारे तरीके हो सकते हैं। तीसरा तरीका, अगर टीचर का इंडेक्स क्लास से कम है, यानी टीचर के सामने डिग्री कॉलेज का प्रोफेसर बैठा हुआ है, अब इनके, इनका नॉलेज कम है, ये तो इंटर कॉलेज पढ़ाने आए थे, ये डिग्री कॉलेज प्रोफेसर बैठा हुआ है उसी सब्जेक्ट का। अब टीचर गएगा उनको पढ़ाएगा जा करके, या उनसे इंटरव्यू लेगा जा करके, sir what is, what is the meaning of this, क्या करेगा वो तो उल्टा करेगा, अरे साहब <laughs> आप ही बताओ हम क्या पूछें। एक बार हमारे कॉलेज में हम पढ़ाते थे तो वहाँ इंटरव्यू था, अब मैं तो इंटर क्लास पढ़ाता था, और वहाँ पर एक रिटायर्ड प्रोफेसर डीवी कॉलेज के आ गए, रिटायर्ड प्रोफेसर, वो एडवर्टीजमेंट निकला होगा, head of department of mathematics, वही सुन के आ गए होंगे। अब हम भी इंटरव्यू पैनल में थे, तो हमसे मैनेजर ने कहा पूछिए, अरे हम कहा पूछिए प्रणाम, हम क्या पूछे भाई, जिस क्लास को हम पढ़े हैं उस क्लास को ये पढ़ाते हैं। <laughs> मैं नहीं पूछूँगा, आप ही पूछिए। तो कुल मिलाकर के टीचर उनसे पूछेगा, टीचर का नेचर बदल जाएगा, nature of lens will change.
Nature of lens will change, lens will change. अब आपको एक अलग की बात है कि उसी कॉलेज का टीचर है जहाँ से तुम पढ़ के निकले हो, <clears throat> डांट खा के निकले हो, अब आप सामने बैठे हो तो आप पूछेंगे two plus two is equal to four, गलत, तरीका गलत है, यानी कहीं ना कहीं ये आपने तरीका बताया गलत है, तरीका सही होना चाहिए, लेकिन ऐसा नहीं करेंगे। तो अगर टीचर का इंडेक्स यानी कि लेंस का इंडेक्स मीडियम से कम है तो लेंस की का नेचर चेंज हो जाएगा, ठीक है। वैसे भी अगर अब तो पावर पे क्या फर्क पड़ेगा, अरे पावर पे फर्क छोड़ो ना, पावर तब हम देखेंगे जब आप, आप रहो, आप, आप थे तो आपका पावर हम देखा, जब आप इनविजिबल हो गए तो काहे का पावर, आपका नेचर चेंज हो गया, ठीक है। अभी कभी अगर कोई आप स्कूटर सामने से जा रहे हैं, आगे पीछे से एक आगे टकरा गया और आप पीछे देखते हो तो ये डिपेंड करता है कि पीछे वाला है कैसा। अगर पीछे वाला आपसे दुबला पतला है तो आप तक नालायक कहीं का देखता नहीं, हाँ, टकरा दिया। अगर लंबा चौड़ा ठीक ठाक है <laughs> वैसे भाई साहब आप ठीक टकराए थे, ऐसा नहीं है, हम ही गलत ब्रेक मार दिए। वैसे सामने बस, बस थी, हमको तो घुस जाना चाहिए बस के अंदर, हम मालूम था साहब पीछे से आ रहे हैं, तो आपका नेचर चेंज हो जाएगा। को कहेगा एकदम से ब्रेक क्यों मार दिया तुमने, हम तो ठीक तरीके से आ रहे थे ना। और दोनों बराबर हैं तो दोनों डिसाइड नहीं कर पाते हैं कि लड़ें कि ना लड़ें, बोले साले कल देखेंगे तुमको। क्यों? क्योंकि डिसाइड नहीं कर पा रहे वो कि ये, ये जीत जाएगा या हम जीत जाएँगे। तो तीनों तरीके याद हो गए, याद रहेगा ना ये। शॉर्ट में अगर क्वेश्चन आता है कि भाई अगर लेंस को किसी ऐसे मीडियम में डाला जिसका refractive index ये ये है, तो लेंस के पावर पे क्या फ़र्क पड़ेगा, तो ये तीन केस हैं। अगर इंडेक्स उसका बड़ा है पावर घट जाएगी, अगर इंडेक्स बराबर है तो लेंस इनविजिबल हो जाएगा, पावर तो मारो गोली दिखाई नहीं पड़ेगा, और अगर छोटा है तो उसका नेचर बदल जाएगा, जब नेचर बदल गया तो कहेगा पावर, ठीक है। तो ये याद हो गया ना, नोट करिए इसको, नोट।